ओम शिरी गुनेश आए नम्हा हर हर महादेव उमापती महादेव की जैं शिबलिंग की स्थापना उसके लक्षन और पूजन की विदी का वर्नन तथा शिब्पत की प्राक्ति कराने वाले सत्कर्मों का भुवेचन विश्यों ने पूचा सूत जी शिबलिंग के स्थापना कैसे करने चाहिए उसका लक्षन क्या है तधा उसके पूचा कैसे करने चाहिए किस देश काल में करने चाहिए और किस दिव द्रव के द्वारा उसका निर्मान होना चाहिए सूत जी ने कहा महारिशियो मैं तुम लोगों के लिए इस विशे का वर्णन करता हूँ ध्यान दे कर सुनो और समझो अनकूल एवं शुप समय में किसी पवित्तर तीरत में नदी आदी के तट पर अपनी रूची के अनुसार ऐसी जगा शिबलिंग की स्थापना करनी चाहिए जहां नित्य पूजन हो सके पार्थिव द्रव से जलमे द्रव से अत्वा तैजस पदार्थ से अपनी रूची के अनुसार कलपोक्त लक्षनों से युप्त शिबलिंग का निर्मान करके उसकी पूजा करने से उपासत को उस पूजन का पूरा पूरा फल प्रापत होता है संपूर अन्फूब लक्षनों से युट्ट शिवलिंग की यदि पूजा की जाए तो वैततकाल पूजा का फल देने वाला होता है यदि चल प्रिस्टा करनी हो तो उसके लिए मोटा सा शिवलिंग अत्वा विग्रे शरेष्ट माना जाता है और यदि अचल प्रिष्टा करनी हो तो स्थूल शीबलिंग अत्वा वीग्रे अच्छा माना गया है उत्तम लक्षनों से युक्त शीबलिंग की पीट सहित स्थापना करनी चाहिए शीबलिंग का पीट मम्डला कार गोल चोकर त्रिकोन अत्वा खाट के पाई की भाती उपर नीचे मोटा और बीज में पतला होना चाहिए ऐसा लिंग पीठ महान फल देने वाला होता है पहले मिंटी से प्रस्थर आदी से अजवा लोहे आदी से शिवलिंग का निर्मान करना चाहिए जिस दर्व से शिवलिंग का निर्मान हो उसी से उसका पीठ भी बनाना चाहिए यही स्थावर अश्चल प्रस्ष्षटावाले शिवलिग की ब्शेश बात है चर-चल प्रस्षटावाले शिवलिग में भी लिंग और पीट का एगी उत्पादन होना चाहिए किन्तो बान लिंग के लिए यह नियम नहीं है लिंग की लंबाई निर्मान करता या स्थापना करने वाले यजमान के बारा अंगुल के बराबर होनी चाहिए ऐसे ही शिवलिंग को उत्तम कहा गया है इससे कम लंबाई हो तो फल में कमी आ जाती है अधिक हो तो कोई दोश की बात नहीं है उसकी लंबाई कम से कम गरता के एक अंगुल के बराबर होनी चाहिए उससे छोटा होने पर अलपफल मिलता है किन्तु उससे अधिक होना दोश की बात नहीं है यजमान को चाहिए कि वो पहले शिल्पक करे शास्तर के अनुसार एक विमान या देवाले बनाए जो देवनगों की देवगनों की मूर्दियों से अलंकरित हो उसका गर्ब ग्रह बहुत ही सुंदर सुदर और दरपन के समान सवश हो उसे नौ परकार के रतनों से भिकूशित किया गया हो उसमें पूर्व और पश्चिम दिशा में दो मुखदवार हो जहां शिवलिंग की स्थापना करनी हो उस स्थान के गर्थ में नीलम लाल वैदूर शायम मर्कत मूती मूंगा गोमेद और हीरा इन नो रतनों को तथा अन्यमहत्त पूरंद्रव्यों को व्यादिक मंत्रों के साथ चोड़े सोजो चात आदी पाँच वैदिक मंत्रों द्वारा शिवलिंग का पाँच स्थानों में ग्रिमिशन पूजन करके अगनी में हविश्य की अनेक अहूतिया दे और परिवार सहत मेरी पूजा करके गुरू गुरू सवरूप अचार्यों को धन से तथा भाई बन्दों को मन जाही वस्तुव से संदुष्ट करें याचकों को जड सुवर्ण ग्रह एवं गुरू संपत्ती तथा चेतन को आदी वैभव परधान करें स्थावर जंगन सभी जीवों को यतन पूर्वक संतुष्ट करके एक गड़े में सुवर्ण तथा नो परकार के रदन भर कर सजो जाती इत्यादी व्यादिक मंत्रों का उचारन करके परमकल्यानकारी महादेव जी का ध्यान करें अंगी स्थापना करके उसे पीठ से सन्युक्त करें एस परकार्पीठ योग शिव लिंगन की स्थापना करके उसे दित् लेप देर्गकाल तक टिके रहने वले मसाले से जोड कर स्थिर करें इसी परकार वहां परम सुंद्र वेरमूर्ति की भी स्थापना करनी चाहिए सारांच यहे कि भूमी संस्कार आधी की सारी विधी जैसी लिंग परतिष्टा के लिए कही गई है वैसी ही वेरमूर्ति परतिष्टा के लिए भी समझनी चाहिए अंतर इतना ही है कि लिंग पर्तिष्टा के लिए प्रन्व मंत्र के पर उचारन का विधान है प्रन्तु वेर की पर्तिष्टा पंचाक्ष्र मंतर से करने चाहिए जहां लिंग की पर्तिष्टा हुई है वहां भी उत्सव के लिए बाहर सवारी निकालने आदी के निमत वेर मूती को रखना आविशक है वेर को बारा से भी लिया जा सकता है उसे गुरु जनों से ग्रेहन करें बहाँ वेर वही दीनी योगे है जो सादू पुर्शो द्वारा पूजित हो इस परकार लिंग में और वेर में भी कि हुई महादेव जी की पूजा शिव बद प्रापत करें वाली होती है स्थावर और जन्गम के भेद से लिंग ये भी दो भेद है वरिक्ष दता आदी को स्थावर लिंग कहते हैं और क्रिम कीट आदी को जन्गम लिंग स्थावर लिंग की सींचने आदी के द्वारा सेवा की करनी चाहिए और जन्गम लिंग को आहार एवं जल आदी दे कर त्रप्त करना उचित है उन स्थावर जन्गम जीवों को सुख पहुंचाने में अनुरप्त होना भगवान शिव का पूजन है ऐसा विधान पुर्ष म आते हैं यो चराचर जीवों को ही भगवान शक करके पर तीक मानकर उनका पूजन करना चाहिए इस तरह महालिंग की स्थापना करके विविविद्वित उपचारों द्वारा उसका पूजन करें अपनी शक्ति के अनुसार नित्य पूजा करनी चाहिए तथा देवालैके ब शीव लिंग साक्षत शीव का पद्परदान करने वाला है अत्वाचर लिंग मेश दोशो उप चार द्वारा यतोचित रिती से क्रिश्मिश पूजन करें यह पूजन वी शीव पद्परदान करने वाला है अवाहन आसन अग्रद्य पाद पाशांग आचमन अभंग यंग पूर्वक्सनान वस्तर एवं यगो पवीत गंद पुष्प धीप दूप नवैद तंबूल संपर्मन समर्पन निराजन नमस्कार और विसरजन ये सोला उपचार है अथवा अर्ग से लेकर नवैद तक विवदीवत पूजन करें अभिशीक नवैद नमस्कार और तप्रण ये सब यशा शक्ती नित्य करें इस तरह किया हुआ शिव का पूजन शिवपद की प्राप्ति कराने वाला होता है अथवा किसी मनुष्य के द्वारा स्थापित लिंग में रिश्यों द्वारा स्थापित शिव लिंग में देवतों द्वारा स्थापित शिव लिंग में तथा अपने द्वारा न्यूतन स्थापित हुए शिविलिंग में भी उप चार सम्पून्म रूप से जैसे दैसे पूजन करने से या पूजन की समगरी देने से भी मनुष्य उपर जो कुछ कहा गया है वैसारा फल प्रापत कर लेता है कृश्मिश पर कर्मा और नमस्कार कर अपने से भी शिवलिंग शिवबद की प्राप्ति कराने वाला होता है यदि नियम पूर्वक शिवलिंग का दर्शन मात्र कर लिया जाए तो वह भी कल्यान प्रतप्रख होता है मिट्टी आटा गाएं के गोबर फूल का नेर पुश्प फल गुड मक्षन भसम अत्वा अन से भी अपनी रूची के अनुसार शिवलिंग बना करता दुनों साथ उसका पूजन करें अत्वा प्रती दिन दस हजार पनरम मंत्र का जप करें अत्वा दोनों संद्याओं के समय एक-एक सहस्त्र प्रणव का जप किया करें यह क्रम भी शिवबद की प्राप्ति कराने वा होता है समाधी में मानसिक जप का विधान है अत्वा अन्य सपी समय भी उपान्शू जप ही करना चाहिए नाद और बिंदू से युक्त उंकार के उचारन को विधान पूश्य समान प्रणव कहते हैं यदि प्रती दिन आदव पूर्वक दस हजार पन्चाक्ष्र मंत्र का जप किया जाए अत्वा दोनों संध्याओं के समय एक-एक सहस्त्र का ही जप किया जाए तो उसे शिवपद की प्राप्ति कराने वाला समझना चाहिए ब्रामनों के लिए आदी में प्रणव से युक्त पंचाक्ष्र मंत्र अच्छा बताया गया है कलत से किया हुआ सिनार म गुरू इन सब को उत्तमाना गया है दिख्जों के लिए नमशिवाय के उचारन का विधान है दिखे चत्रों के लिए अंत में नमपद के बढ़्योग की विदी है अर्थात वे शिवाय नमह इस मंत्र का उचारन करे इस्त्रियों के लिए भी कही कही विधी पूर्वक नमोर्त उचारन का ही विधान है अर्थात वे भी नमह शिवाय का ही जाप करे कोई कोई रिशी ब्रामन की इस्त्रियों के लिए नमह पूर्वक शिवाय के जब की अनुमती देती है अर्थात वे नमह शिवाय का जाप करे पंचाक्षर मंत्र का पांच करोड जब करके मनुष्य भगवान सदाशिव के समान हो जाता है एक दो तीन अत्वा चार करोड का जब करने से ग्रिश्मिष ब्रामा विश्णु रुद्र तथा महेश्वर का पद प्रापत होता है अत्वा मंत्र में जितने अक्षर है उनका प्रथक प्रथक एक एक लाग जब करे अथ्वा समस्त अक्षरों का एक साथ ही जितने अक्षरों उतने लाग जब करें इस तरह के जपकोशिपद की प्राप्ति कराने वाला समझना चाहिए यदि एक हजार दिनों में प्रती दिन एक सहिस्त जप करके क्रिश्मिश करम से पंचाक्ष्र मंत्र का दस लाग जप पूरा कर लिया जाए और प्रती दिन ब्रामन भोजन कराया जाए तो उस मंत्र से अभीष्ट कारे की सिद्धी होने लगती है ब्रामन को चाहिए कि वे प्रती दिन प्रात्यकाल एक हजार आठ बार गायत्री का जप करे ऐसा होने पर गायत्री कृष्मिश शिव का पंदपरदान करने वाली होती है वेद मंद्रों और वैदिक सूत्रों का भी नियपूर्वक जप करना चाहिए वेदों का प्रायन भी शिवपद की प्राप्ति कराने वाला है ऐसा जानना चाहिए अन्याय जो बहुत से मंत्र है उनका भी जतनी अक्षर हो उतना लाख जप करे इस परकार जो यथा शक्ती जप करता है वे रिश्मत शिवपद मूख्ष प्रापत कर लेता है अपनी रूची के अनुसार किसी एक मंत्र को अपना कर मृत्यू प्रात प्रती दिन उसका जप करना चाहिए अत्वा ओम इस मंत्र का प्रती दिन एक सहस्त्र जप करना चाहिए ऐसा करने पर भगवान शिवी की आक्या से संपून मनरत्थों की सिद्धी होती है जो मनुष्य भगवान शिव के लिए पुल वाडी या बगी की आधी लगाता है तथा शिव के सेवाकार के लिए मंद्रों में जारने बुहारने आधी की ववस्था करता है वह इस पुन्य कर्मों को करके शिव बद्र को प्रापत कर लेता है भगवान शिव के जो काशी आदी शेतर है उनके में भक्ति पूर्वक नित्य निवास करें वह जड़ शेतर सभी को बोग और मोक्ष देने वाला होता है अत्वा विधान पूर्श को भगवान शिव के शेतर में आमरन निवास करना चाहिए पुन्य शेतर में स्थित बावडी कुवां और पोखरे आदे को शीव गंगा समझना चाहिए भगवान शीव का ऐसा ही वचन है वासनान दान और जब करके मनुष्य भगवान शीव को प्रापत कर लेता है अतहा मृत्य उपरांत शीव के शेतर का आश्र देकर रहना चाहिए जो शीव के शेतर में अपनी किसी मृत्त सबंदी का दाह दशाह मासिक श्राद सपिंटी करन अत्वा वार्शिक श्राद करता है अत्वाश कभी भी शिव के शेतर में अपने पित्रों को बिंड देता है वैततकाल सब पापों से मुक्त हो जाता है और अंत में शिव पद पाता है अत्वाशिव के शेतर में साथ पांच तीन या एक ही रात निवास कर ले ऐसा करने से भी खृश्मत शिव पद की प्रापती होती है लोक में अपने अपने वरन की अनुरूब सदाचार का पालन करने से भी मनुषय शिव पद को प्रापत कर लेता है वर्नान पूल आच्रन से तथा भक्ती भाव सेवे अपने सत्कर्मों का अतिशय फल पाता है कामना पूर्वक किये हुए अपने कर्म के अभीष्ट फल को शीदर ही पा लेता है निशकाम भाव से किया हुआ सारा करम शाक्षात शिवपद की प्राक्ति करने वाला होता है दीन के तीन विभाग होते हैं प्रात्य मद्यहण और सायाहन इन तीनों में ग्रिश्मिश एक-एक परकार के करम का संपादश किया जाता है प्रात्य काल को साश्र विहत्म नित्य करम के अनुष्ठान का समय जानना चाहिए मद्यहन काल सकाम करम के लिए उप्योगी है और सायकाल शांती करम के लिए उप्योगत है ऐसा जानना चाहिए कि इसी परकार रात्री में भी समय का विभाजन किया गया है रात के चार पहरों में से जो बीच के दो पहर है उन्हें निश्य थल काल कहा गया है विशेश गत्य उसी काल में की हुई भगवान शिव की पुजा अभीष्ट फल को देने वाली होती है ऐसा जान कर करम करने वाला मनश्य यतोत फल का भागी होता है विशेश गत्त कली युक में करम से ही फल की सिद्धी होती है अपने अपने अधिकार के रुसार उपर कहे गए किसी भी करम के द्वारा शिवाराधना करने वाला पूर्ष यदी सदाचारी है और पाप से डरता है तो वह अन उन करमों का पूरा पूरा फल अवर्ष प्रापत कर लेता है रिशियों ने कहा सूत जी पुन्य शेत्र कौन कौन से है जिनका आश्र लेकर सभी इस्तरी पुर्ष शिवापत प्रापत कर ले यह हमें संशेप में बताएए बोलिये शंकर भगवान कीजै उमापती महादेव कीजै हर हर महादेव